The lowest point is called the trough. जब आप देखते हो कि लो है जो कम मात्रा में होता है उसको क्या कहते हैं हम? ट्रफ बोलते हैं। और the distance between the crest and trough is called the wave height. अब जो जो इन इन दोनों के बीच में से आती है, जो काफ़ी तेज़ी होती है, ऊंचाई तक होती है, उसको बोलते हैं wave height. The number of ripples in water the that a wave passes in one second is called the wave frequency. और जो यहाँ पे हमें बताया गया है कि जो वन सेकंड में, जो सेकंड सेकंड के बीच में आती है उसको क्या बोलते हैं? वेव फ्रिक्वेंसी, मतलब कि बहुत तेज़ी से है फ्रिक्वेंसी उसकी जो है, किसी भी चीज़ की मात्रा बहुत तेज़ी से है। The shape and height of the wave depend on the speed of the wind. जो अब हम uh, आप अब यहाँ पे समुद्र में जो हमें बताया गया है कि जो uh, जो शेप है, जो साइज और जो हाइट है वेव की, ये डिपेंड करती है हवा पे। A light breeze produce gentle waves. अब बहुत अगर धीमे से हवा चल रही है, कम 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 चल रही है, तो वहाँ पे क्या होगा, जेंटल वेव्स है, बहुत मतलब धीमे धीमे हल्के से आएंगी। While violent and stormy winds, और जब बहुत ज़्यादा अगर होती है तो बहुत ज़्यादा अपना वायोलेंट एक खतरनाक रूप और तूफानी रूप ले लेती हैं। Create huge waves which often cause widespread destruction. Giant waves that sometime hit the coast are called tsunamis. अब आपने देखा होगा कि जो मतलब एक एक थोड़ा सा कम होती है, फिर उससे ज़्यादा थोड़ी तेज़ होती है, लेकिन और अगर कुछ ज़्यादा ही वो भयानक रूप, राक्षस रूपी जो वेव्स हैं वो अगर ज़्यादा आ जाती हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, सुनामी बोलते हैं। आपको पता है कि बीच बीच में बहुत बार हमारे जो वैज्ञानिक हैं वो पहले ही हमें बता देते हैं कि सुनामी आएगी और उस वाले समुद्र में ऐसा होगा, वो नए नए नाम भी लेते हैं, नए नए नाम से इनको पुकारा जाता है। अब है tides. Do you know that water in the seas and ocean rise and falls twice a day और रेगुलर इंटरवल्स। आप जान, क्या आपको पता है कि जो वाटर, जो समुद्र में और जो महासागर में जो पानी है उसमें जो वो उठता है फिर नीचे बैठता है ट्वाइस, वो दिन में दो बार होता है रेगुलर इंटरवल्स, और वो भी क्या होता है, बीच में इंटरवल्स होता है, बीच बीच में, एक साथ से नहीं होता ये। This alternate rise and falls of the sea water is called tide. उसको हम क्या बोलते हैं, जो ऐसा रुक रुक के और बीच में होता है उसको हम बोलते हैं tide. Tides are caused mainly by the attraction of the moon and the some extent the sun on the surface of the earth. अब यहाँ पे जो टाइड्स है उसका कारण क्या बताया गया, वो बताया गया कि जो मून को अट्रैक्शन करके बनता है और जो उसे मतलब अर्थ जो बीच में क्या आता है, sun on the surface of the earth, जो मून है वो आ, क्या कहते हैं, सूरज और आ, ज़मीन के बीच में, भूमि जो है हमारी मतलब पृथ्वी के बीच में आता है। जब moon being closer of the earth, जब जो हमारा मून है वो किसके पास आता है, पृथ्वी के, is responsible for tides of a greater extent than the sun. तो ये हमको बताया गया है कि जब हमारा क्या कहते हैं मून जो है वो पृथ्वी के पास में आता है तो वह मतलब है गतिविधि और बढ़ जाती है। When the level of water is the highest, जब वाटर का जो लेवल है बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाता है, it is called the high tide. तो उसको हम क्या कहते हैं कि बहुत ज़्यादा हाई टाइड है, मतलब बहुत तेज़ी से और ऊंच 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 पर है। और spring tide. On the other hand when the level of water is the lowest, जब और कम मात्रा में होता है तो is called the low tide और नीप टाइड, उसको कम बोला जाता है। कम मतलब नीप जैसे थोड़ा थोड़े थोड़े समय के लिए होता है। Ocean currents, large scale movement of water in the ocean in a definite direction और कॉल्ड ओशन करंट्स। ओशन करंट्स होता है कि जो मतलब एक तरीके से जो मतलब करंट्स जो आजकल मतलब इस समय चल रहा है। Large scale movements of water in the ocean, large scale पे जो वाटर की जो गतिविधि होती है समुद्र के अंदर, वो उसको मतलब हम ओशन करंट्स कहते हैं। करंट्स का मतलब होता है जो मतलब बिल्कुल चल रहा है। Ocean currents are like rivers in the ocean. अब इसका मतलब क्या है कि जैसे हम करंट्स न्यूज़ बोलते हैं कि जो अभी की ताज़ा खबरें, तो ये मतलब कि जो बिल्कुल जो नदियाँ हैं वो बिल्कुल अपना पानी लेकर उसमें होती हैं। Thousand of kilometres in length and sometimes 200 kilometre wide. तो ये हम कितनी किलोमीटर, थाउजेंड हज़ार से लेके वो मतलब उसमें एक तरीके से जैसे हम झरना टाइप कहते हैं कि उसमें वो गिरती हैं। लेंथ इसकी कौन सी होती है, कितनी किलोमीटर होती है, 200 किलोमीटर वाइड होती है मतलब वो। The water in a current moves at a speed of two to ten kilometres per hour. मतलब कि जो वाटर जो करंट जो उसमें एकदम से स्पीड होती है जो गिरता है उसको हम दो से लेके दस किलोमीटर पर हावर बोल सकते हैं एक घंटे में। The water currents में भी वार्म और कोल्ड, और वह पानी कैसा हो सकता है, ठंडा भी हो सकता है गर्म भी हो सकता है। वार्म करंट, अब warm currents are those that और originate near the equator and flow towards the poles. Warm होता है जो बिल्कुल गर्म होता है। वार्म करंट्स आर दोज और इसकी और ओरिजिनेट नियर, वह बिल्कुल इक्वेटर मतलब उसके बिल्कुल गर्म मात्रा में होता है और वो उसी समय बिल्कुल उसमें गिर रहा होता है। Cold current, cold current are those that originate in the high latitude and flow towards the equator. मतलब कि वह उसके लैटिट्यूड पे हाई मात्रा में, मतलब जब बहुत ज़्यादा मतलब एकदम से ऊपर से आता है तो बीच में आते आते क्या होता है वो ठंडा हो जाता है, तो उसको हम बोलते हैं cold currents.
How are ocean currents caused? अब यहाँ पे हम देखेंगे कब ये करंट्स कॉज्ड, इसमें मतलब कौन से कारण हैं जो ओशियन करंट्स बनते हैं। Ocean currents are mainly caused by the difference in the density of sea water. This difference is because of variation in temperature and salinity. अब यहाँ पे बताया गया है कि जो ओशन में जो करंट्स करंट्स होते हैं वो उसका मेन कारण क्या है, वो है कि समुद्र का जो पानी है वह अलग अलग रूप से वेरिएशन करता है। ऐसा नहीं है कि एक जगह ही वो रुक गया या स्टील हो गया, ऐसा नहीं है। टेम्परेचर, वहाँ का जो टेम्परेचर है कि वहाँ पे जो टेम्परेचर के हिसाब से चलता है वो। और prevailing winds also influence the ocean currents. और जो तुम्हारी जो प्रेवेलिंग मतलब जो तेज जो प्रबल हवाएँ हैं वो उसको इन्फ्लुएंस करती हैं। These winds blow constantly in the particular direction and drag the surface water due to the force of friction. Uh, this leads to the uh, formation of ocean currents. अब यहाँ पे बताया गया कि ये जो हवाएँ हैं वो किस किस दिशा में और किस किस डायरेक्शन में ये बहती हैं और कितनी मात्रा में होती हैं सतह से, सरफेस की सरफेस से कितनी मात्रा में वो फोर्स के साथ और कितना मतलब गति उसमें है कि वो उसको धकेल कर उसको लेकर आती है, तो उसके द्वारा भी जो ओशन है वो करंट्स पता चल जाता है। Rotation of earth rounds in axis also result in the formation of new currents. अब यहाँ पे जो बताया गया है कि जो जो हमारी पृथ्वी है, जो उसका एक्सिस है, जो उसका बिंदु है जहाँ से वो घूमती है, उसके हिसाब से भी हमको पता चलता है कि किस हिसाब से मतलब अब कौन मतलब रात में है कि दिन में है, तो उस हिसाब से ही जो समुद्र का जो हलचल है वह उसमें होती है। अब इफ़ेक्ट्स ऑफ ओशन करंट्स, अब इसका हमें बताया गया कि इसके कौन से इफ़ेक्ट पड़ते हैं। Ocean currents exercise great influence on the climate and economic activities of the coastal area, some of them are. अब यहाँ पे बताया गया है कि जो ओशियन जो करंट्स है जो बिल्कुल चली आ रही है, जो उसकी एक्सरसाइज जो गतिविधियाँ हैं वह हमारे जलवायु को और आर्थिक एक्टिविटीज़ को किस हिसाब से जो कोस्टल जो उसके किनारे रहने वाले हैं उस पर क्या असर डालते हैं। सम ऑफ देम आर, यहाँ पे कुछ के बारे में बताया गया। Ocean currents influence the distribution of temperature over the globe. अब जो ये ओशियन करंट्स है, इन्फ्लुएंस है, वो उसको कैसे करते हैं कि उसको जो है डिस्ट्रीब्यूट, उसको बांट देती है टेम्परेचर को ग्लोब में। The warm and the cold, उसको दो भागों में बांटते हैं, ठंडा और गर्म। इंक्रीज द और डिक्रीज, जब वह बढ़ता है तो क्या कहते हैं उसमें वो गर्म होता है और जब वो घटता है तो उसको ठंडा कर देता है। वार्म करंट, जैसा कि आपको पता है अगर आप समुद्र के किनारे जाओगे तो वहाँ के रहने वाले जो हैं वो ज़्यादा क्या कहते हैं ह्यूमिडिटी के शिकार होते हैं। अगर वहाँ पे आपको ज़्यादा मतलब दिन में ठंड नहीं लगेगी, लेकिन जैसे जैसे टाइम पास होता है दिन का तो आपको ठंड शुरू हो जाती है। Warm current increase the moisturize bearing capacity of the wind. अब वहाँ पे जो गर्म है वो इंक्रीज होता है जब मॉइस्चर जब मॉइस्चर मॉइस्चराइज वहाँ पे जब बढ़ता है। आप देखोगे कि अगर दिन के समय आप समुद्र के किनारे मतलब चलोगे तो आप बिल्कुल मतलब आपको पसीना पसीने हो जाओगे। एक ह्यूमिडिटी से एक चुभने वाली गर्मी आपको लगेगी और उसकी हवा लगेगी। While cold current decrease decrease the same. अब जब वो उसको मात्रा में उसको कम करती है तो आपको ठंड लगती है। Deserts are mostly found along the western side of the continents along which cold current flow. अब यहाँ पे जो डेजर्ट बताए गए हैं, जो मरुथल हैं, जो मरुस्थल होते हैं, रेगिस्तान होते हैं, वहाँ पे जो हमें पाए जाते हैं वहाँ पे वेस्टर्न साइड में पाए जाते हैं और जो कॉन्टिनेंट्स हैं वो वेस्टर्न में पाए जाते हैं अलॉन्ग विद और उसके अलावा जो है वहाँ पे वो ठंडी हवा में बहते हैं। Mixing of cold and warm current cause dense fog which hampers navigation. यहाँ पे जो बताया गया है कि जो हमें ठंडा और गर्म जो मिक्स वहाँ पे पाया जाता है वो किसके कारण होता है, डेंस वहाँ पे फॉग, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, फॉग होता है। आप जब कभी वहाँ पे जाओगे तो आप देखोगे। और warm current reduce the danger of iceberg for the sailing ships. अब आपने देखा होगा कि जो warm currents reduce the danger of, वहाँ पे क्या होता है जब वो अगर ज़्यादा गर्म मात्रा में होता है तो वहाँ पे वो डेंजर हो जाता है, क्योंकि जो आइज़ है वो क्या कहते हैं वो शिप से मतलब आ, उसमें मतलब कि टकराने का भी डर रहता है। अगर गर्म है तो वहाँ पे पानी ज़्यादा हो जाता है, iceberg for the sailing ships, और उसमें जो शिप्स चलती हैं वो उसे मतलब टकराने के उसमें रहते हैं, क्योंकि उनको नीचे पता नहीं होता कि बर्फ़ के जो पीसीज हैं वहाँ पे उससे मतलब शिप टकरा सकता है। और इम्पोर्टेंस ऑफ हाइड्रोस्फेयर, अब इम्पोर्टेंट क्यों है ये? The hydrosphere plays a vital role in sustaining life in the biosphere. अब यहाँ पे जो बताया गया है कि वह जो हाइड्रोस्फेयर है वो बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण बड़ी मात्रा में अपने भूमिका अदा करता है इन बायोस्फीयर, जो हम लोग मतलब रहने वाले हैं। जैसे बायोस्फीयर होता है कि जैसे जीवाणु है, जैसे जीवाश्म होते हैं हम लोगों के लिए। Water from lakes and rivers is extremely important for domestic purpose as well as for irrigation. अब जो वो पानी है लेक्स का, समुद्र का, वह हमारे लिए जैसे हम घरेलू घरेलू के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, डोमेस्टिक जो हम घरेलू लोगों के लिए, वैसे ही वो हमें सिंचाई के लिए, इरिगेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। It provides an important link in transport and communication between the continental masses. ये हमारे लिए बहुत मतलब ट्रांसपोर्ट को और कम्युनिकेशन को जोड़ता है। हम एक देश से दूसरे देश में मतलब समुद्र के द्वारा इधर से उधर जा सकते हैं और दो देशों को आपस में जोड़ता है। The various water bodies are a vital sources of diverse marine life and marine products. मैं The various water bodies are a vital source of diverse marine life and marine products. अब यहाँ पे जो हमें बताया गया है कि हमें जो समुद्र से बहुत सी चीज़ें हमें पाई जाती हैं, मछली है और बहुत सी चीज़ें पाई जाती हैं, मोती है, वो जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिससे समुद्र के किनारे वाले जो कोस्ट लाइन में मछुआरे लोग जो रहते हैं उनको उनसे बहुत सारी चीज़ें प्रोडक्ट्स होती हैं। Salt and other minerals are obtained from ocean waters. हमें उसे क्या कहते हैं समुद्र से हमें नमक मिलता है और कुछ खनिज लवण मिलते हैं। Ocean and other water bodies also influence the weather and climate. जो हमारे जो ओशियन और जो समुद्र है हमें इनके द्वारा हमें इनसे क्या हमारा जो मौसम और जो जलवायु है वह भी उससे बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रभावित होता है। अब ये जो इसमें आपको केस स्टडी जो दिया गया है ये इसमें बताया गया है कि हमारे कब कब मतलब भारत में ये सुनामी आई है और कब अर्थक्वेक आया है जिसके द्वारा हमारा जो देश है कब कब इन्फ्लुएंस हुआ है, तो आप इसको खुद इसको पढ़ेंगे। ये आपकी जनरल नॉलेज के लिए चीज़ है, तो आप इसको पढ़ेंगे। जो बच्चों यहाँ पे चैप्टर ख़त्म होता है और फिर इसमें आपको ये चैप्टर पूरा रीड अच्छे से कराया गया है। तो यहाँ पे आप जो इसमें ये होमवर्क दिया जा रहा है टिक मार्क करने हैं, फिलअप्स आपको करने हैं और ये स्टेट वेदर ये आपका होमवर्क दिया जा रहा है। तीनों चीज़ें वन टू और थ्री ये ती, तीनों चीज़ें आपको कॉपी में करनी है, अपने आप स्टडी करके और घर पे इसको आप अच्छे से चैप्टर को पहले रीड करेंगे सब बच्चे, क्योंकि रीड करना बहुत ज़रूरी है ताकि आपका रीडिंग जो है वो बने रहे अच्छे से। Thank you.